कभी कभी जो हमें वर्तमान में दिखता है, उसका अतीत कुछ और ही होता है। इसी बात को बयां करती है मेरी आज की ये कहानी। दोस्तों, मैं हूँ sapna jain, मन की उड़ान पे मैं आपको कहानियाँ और कविताएँ सुनाती हूँ। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ अपनी लिखी कहानी, जिसका शीर्षक है kheej। चबूतरे पर बैठे हाफ रहे थे वो। पूछने पर पता चला कि उनको कुछ वक्त से उलझन की समस्या है। घर के अंदर उलझन होती है, इसीलिए बाहर वो खुली हवा के लिए बैठते हैं। अभी इतनी ही बात हो पाई थी अपने नए पड़ोसी से, तभी उनकी धर्मपत्नी हाथ में पानी का ग्लास लिए हुए बाहर आई और उनके हाथ में झटके से पकड़ाते हुए थोड़ा गर्म अंदाज में बोली, इसको पियो, नींबू चीनी का घोल है। उन्होंने उनकी तरफ एक दयनीय नज़र उठाकर देखा और पानी का गिलास हाथ से लेकर घूंट भरने लगे। उनकी पत्नी बड़बड़ाती जा रही थी, बाहर आकर बैठ जाते हैं, अब इनको पानी देने के लिए बाहर दौड़ो, पानी वानी लेकर नहीं आ पाते हैं, अपने हाथ पानी ले लिया करो, तब जहाँ मन करे वहाँ जाया करो। वो गिलास मुंह में लगाए नींबू चीनी का घोल शब्दों की तीखी मिर्च के साथ पिए जा रहे थे। मैं कुछ देर वहीं रुकी, फिर अंदर आ गई। अभी कुछ ही दिन पहले हम यहाँ शिफ्ट हुए थे। पति की सरकारी नौकरी में तबादला हुआ तो अपना शहर छोड़कर यहाँ आना पड़ा। अभी ज़्यादा किसी से जान पहचान नहीं हुई, बस अपने यही पड़ोसी हैं जिनसे थोड़ा बहुत मेल मिलाप हुआ है। इनका नाम है रतन और इनकी पत्नी है जानकी। दो बच्चे हैं, बेटी की अभी हाल ही में शादी हुई है और बेटा बड़े शहर गया हुआ है एमबीए की पढ़ाई करने। उम्र तो कोई बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन आज के समय में इतनी उम्र आते आते कई बीमारियां लग ही जाती हैं। सबसे पहले मेरा जानकी भाभी से ही परिचय हुआ था। बहुत ही अच्छे से बोली थी वो, उनका व्यवहार बहुत ही मिलनसार लगा था मुझे, लेकिन आज उनको ऐसे बोलते देख मैं क्या बताऊं। मुझे लगा कि शायद मेरा खड़ा रहना यहाँ उचित नहीं है, इसीलिए मैं अंदर आ गई और अपने पति से बाहर हुई उस तनातनी का जिक्र करने लग गई। वो बेचारे इतना परेशान दिख रहे थे, लेकिन जानकी भाभी उनसे प्यार के दो शब्द बोलने की जगह रौब दिखा रही थी। मेरे पति ने मुस्कुराते हुए बोला, तुम कब से दूसरों के घरों में झांकने लग गई? अरे मैं तो अपने घर के बाहर ही निकली थी, रतन भाई साहब को परेशान देखा तो हालचाल लेने लग गई। बस उसी समय जानकी भाभी आ गई और मेरे पति ने बोला, छोड़ो, ये उनके आपस का मामला है। मैंने हाँ में सर तो हिला दिया, लेकिन अभी भी उसी सोच में थी मैं।
अच्छा मुझे नींबू का घोल ना सही, लेकिन एक अच्छी सी चाय तो पिला दो। मेरे पति ने मेरा ध्यान भटकाने के लिए शायद बोला। मैं चाय तो बनाने लग गई, लेकिन मेरा दिमाग उधेड़ बुन में ही लगा रहा। मुझे बार बार रतन भाई साहब की वो दयनीय नज़र परेशान कर रही थी। दूसरे दिन मैं अपनी छत पर शाम के वक्त थोड़ा चहलकदमी कर रही थी, तभी रतन भाई साहब के घर से फिर से जानकी भाभी की आवाज़ ज़ोरों से आने लग गई। मैं कुछ देर वहीं खड़ी रही और फिर बुझे मन से नीचे आ गई। एक दिन दरवाजे की घंटी बजी तो देखा सामने जानकी भाभी खड़ी थी। अरे जानकी भाभी, आइए आइए। जानकी भाभी अंदर आते हुए बोली, आज शुभ्रा के यहाँ कीर्तन है, चलोगी ना? हाँ चल लेते हैं, कितने बजे जाएंगी आप? मैंने पूछा और तब तक हम गैलरी पार करके अपने ड्राइंग रूम में आ चुके थे। तीन बजे से शुरू होगा तो उसी के बाद चल लेंगे, चार बजे कैसा रहेगा? उन्होंने पूछा। मैंने उन्हें सोफे पर बैठने का इशारा किया और बोला, हाँ मुझे कोई दिक्कत नहीं है, चार बजे चल लेते हैं। वो मुस्कुराई और बोली, मैंने सोचा कि तुमसे अभी से बोल दूं जिससे तुम सही समय पर तैयार हो सको। वो मुस्कुरा कर बोल रही थी और मुझे वो उनका गर्म अंदाज वाला चेहरा याद आ रहा था। नींबू पानी का घोल लिए रतन भाई साहब के ऊपर बरसती हुई जानकी भाभी। मेरी आंखों के सामने वो उस दिन सुबह की पूरी घटना घूम रही थी और उनकी कर्कश आवाज़ कानों में पड़ रही थी। तभी वो सोफे से उठते हुए बोली, अच्छा फिर मैं चलती हूँ, चार बजे मिलते हैं। मैंने हड़बड़ी में बोला, अरे एक कप चाय तो पीकर जाइए। नहीं नहीं, फिर कभी आकर पीऊँगी, आज शाम में चलना है तो मुझे भी सारे काम निपटाने हैं। ऐसा कहते हुए वो हंसी और दरवाजे की तरफ बढ़ गई। मैं पीछे से उन्हें जाते हुए देख रही थी और सोच रही थी कि और सभी से इतने अच्छे से बोलने वाली जानकी भाभी आखिर अपने पति से ऐसे क्यों बोलती हैं। दरवाजे के बाहर पहुंचकर वो पलटी और मुस्कुराकर चली गई। ढोलक की ताल पर शाम चार बजे शुभ्रा के घर पर सभी थिरक रहे थे। माँ दुर्गा के भजन गाए जा रहे थे और सारी औरतें झूम झूम कर गा रही थीं और एक एक दो दो करके नाच रही थीं। माँ दुर्गा की बड़ी सी फ़ोटो वहाँ लगी हुई थी, जिसके सामने दिए में ज्योति जल रही थी और कई प्रकार के फल, प्रसाद, मिठाई वगैरह माँ दुर्गा के सामने चढ़ी हुई थी। सब बहुत खुश थे। जानकी भाभी भी ढोलक बजा रही थी और गा रही थी। उसी बीच शुभ्रा मेरे बगल आकर बैठ गई और बोलने लग गई, कितना अच्छा लग रहा है ना जानकी भाभी को ऐसे खुश देखकर, वरना। अरे शुभ्रा, फल की टोकरी कहाँ रखी है? शुभ्रा की बात बीच में ही कट गई और मेरे मन में एक कुटिलता सी आई और मैं सोचने लग गई, वरना वरना तो बेचारे रतन भाई साहब के ऊपर ही सारा गुस्सा उतरता है।
शुभ्रा ने उन्हें फल की टोकरी के बारे में बताया और फिर से बोलने लग गई। हाँ तो मैं कह रही थी कि जानकी भाभी को अब खुश देखकर बहुत अच्छा लगता है। बेचारी ने बड़ी तकलीफ़ झेला है। तकलीफ़? कैसी तकलीफ़? मैं आश्चर्य से बोली। अरे रतन भैया ने तो इनको क्या से क्या बना दिया। ऐसा सुनकर मुझे रतन भाई साहब का उस दिन का दयनीय चेहरा दिखने लगा और मैं बोली, लेकिन वो तो बड़े बेचारे से दिखते हैं ना। मैं कुछ बोल ना सकी और प्रश्न भरी दृष्टि से शुभ्रा को देखने लग गई। शुभ्रा ने बताना शुरू किया कि जानकी भाभी हमारे पूरे मोहल्ले की सबसे खूबसूरत और टैलेंटेड बहू बनकर आई थी। अपने साथ इतने आर्ट और क्राफ्ट के सामान लाई थी कि रोज़ ही मोहल्ले भर के लोग इकट्ठा होकर उनके यहाँ पहुँच जाते थे। शुभ्रा जैसे खूबसूरत अतीत में गोते खा रही हो और वैसे ही सब कुछ बयां करती जा रही थी, जैसे उसकी आंखों के सामने एक चलचित्र चल रहा हो। इनके हाथों में तो जादू था और सारा सामान खुद से गढ़ा हुआ। उनके टैलेंट से अभिभूत होकर कई लड़कियों ने तो उनसे क्लास चलाने की मांग भी की और शायद उनका मन भी हुआ था कि वो अपने इस हुनर को सभी लोगों को सिखाएं। लेकिन रतन भाई साहब कैसे बर्दाश्त करते ये सब? क्यों, इसमें बुराई क्या है? मैंने अचानक से ही बीच में बोला। एग्जैक्टली, हमने भी यही सोचा कि इसमें बुराई क्या है। घर बैठे अगर वो अपना हुनर औरों को सिखा रही हैं तो इसमें भला नुकसान क्या है? शुभ्रा ने मेरी बात का समर्थन करते हुए बोला, लेकिन नहीं, रतन भाई साहब का ईगो हर्ट हो जा रहा था। मेरे माथे पर सिकुड़न आई और मैं कुछ भी सोचने समझने के अंदाज में नहीं थी और बस सुनती जा रही थी और शुभ्रा बोलती जा रही थी। रतन भाई साहब की पिछड़ी सोच की वजह से जानकी भाभी को बहुत सहना पड़ा है। यहाँ कदम मत रखो, ऐसे मत निकलो, बाहर मत बैठो, न जाने क्या क्या। छोटे से घर में बंद रहते रहते वो पिंजरे में कैद एक ऐसा पक्षी हो गई थी जिसकी ना कोई आवाज़ थी और ना ही कोई पंख, बस सूनी सी आंखें लिए जिए जा रही थी। शुभ्रा ये सब बोलकर शांत हो गई। मैं जानकी भाभी को देख रही थी, वो ढोलक बजा रही थी और मुझे ऐसा लग रहा था कि उनके अंदर की कई सालों की दबी kheej ढोलक की ताल पर उतर रही है।